मनुष्य जीवन का उद्देश्य क्या है? हम देखते हैं कि हर चीज का उद्देश्य होता है। जैसे घड़ी का उद्देश्य समय देखने के लिए, कार का उद्देश्य घूमने के लिए है, मोबाइल का उद्देश्य कम्युनिकेशन के लिए है। ऐसे ही हर चीज का कोई न कोई उद्देश्य रहता है। इस दुनिया में ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो बिना उद्देश्य के अस्तित्व में है। तो क्या मनुष्य जीवन का कोई उद्देश्य नहीं होगा? इतनी सारी चीजों का उद्देश्य है, मनुष्य जीवन का उद्देश्य नहीं होगा? हालांकि मनुष्य जीवन तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर हम मनुष्य जीवन के उद्देश्य को नहीं समझते हैं तो हम उस ट्रेन में बैठे व्यक्ति के समान हैं। एक बार एक स्टेशन पर एक ट्रेन खड़ी थी और एक व्यक्ति ने खिड़की से अंदर में बैठे हुए, ट्रेन में बैठे हुए व्यक्ति से पूछा, ये ट्रेन कहाँ जा रही है? उस व्यक्ति ने उत्तर दिया, मुझे पता नहीं है। फिर उस व्यक्ति ने पूछा, तो आप कहाँ जा रहे हैं महाशय? मुझे पता नहीं है। तो अब उस व्यक्ति को क्या समझा जाए, मूर्ख या महामूर्ख? वह व्यक्ति उस ट्रेन में बैठा था, फिर भी उसे पता नहीं है कि वो ट्रेन कहाँ जा रही है और वह कहाँ जा रहा है। ठीक उसी प्रकार हम भी देखते हैं कि आज का लोग मनुष्य जीवन को उद्देश्य का, जो मनुष्य जीवन का उद्देश्य है उसको समझे बिना, जाने बिना तेज गति से दौड़ रहे, बस बस दौड़ रहे। जब हम उनसे पूछते हैं कि आपके जीवन का उद्देश्य क्या है, आप ऐसे क्यों दौड़ रहे हैं, तब उत्तर मिलता है, यह सब सोचने के लिए मेरे पास समय नहीं है, बस मुझे जल्दी में जाना है। जिस प्रकार यह व्यक्ति उस गाड़ी वाले से पूछता है, साहब आप कहाँ जा रहे हैं? तो वह कहता है, मुझे परेशान मत करो, मैं जल्दी से जाना चाहता हूं। अगर यदि हम गंतव्य स्थान को निश्चित किए बिना तेज गति से गाड़ी चलाएंगे तो क्या होगी? दुर्घटना होगी। अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न होता है कि ये सब लोग क्यों दौड़ रहे हैं? आखिर इस दौड़ का उद्देश्य क्या है? ये सभी लोग आनंद प्राप्त करने के लिए दौड़ रहे हैं। सभी लोग आनंद की खोज में हैं, अर्थात सुख प्राप्त करने के लिए दौड़ रहे हैं। वह आनंद चार प्रकार की प्रवृत्तियों में से लेना चाहते हैं। उसका आधार चार प्रवृत्ति मुख्य। ये चार प्रकार की प्रवृत्तियां कौन सी है? आहार, निद्रा, भय और मैथुन। लेकिन हम देखते हैं कि पशु भी चार प्रकार की प्रवृत्तियों के पीछे दौड़ता है और हम भी दौड़ते हैं। तो फिर हमारे में और पशुओं में अंतर क्या है? इस मुद्दे, इस मुद्दे को समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब हम मनुष्य और पशु में अंतर समझ जाएंगे तब हम भगवत गीता को समझ पाएंगे, नहीं तो भगवत गीता को नहीं समझ पाएंगे।